हेलो एवरीवन, pinkakinukitchenstreet food में स्वागत है आपका। आज मैं शेयर कर रही हूँ मेरे घर पे बनने वाले momos और momos की चटनी की रेसिपी। ये Chawal ke Momos मैं बना रही हूँ और जो बहुत ही हाइजेनिक और हेल्दी तरीके से, जिसके लिए सबसे पहले मैं momos के बीच में बनने वाली फीलिंग्स रेडी कर रही हूँ। सब्जियों में मैंने लिया है शिमला मिर्च, प्याज, हरी मिर्च, garlic यानी कि लहसुन और cabbage यानी कि पत्ता गोभी। इन सबको छोटे-छोटे पीसेस में काटने के लिए मैंने एक चॉपर लिया है और उसमें मैंने इसको चॉप कर लिया है। आप अपनी कोई भी मनपसंद सब्जियों का इसको उपयोग कर सकते हो। तो जिस तरह से मैंने जिस माप में लिया है सब्जियां, मैं यहाँ पे दो जनों के लिए momos बना रही हूँ, पर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो तो क्वांटिटी आपको इस हिसाब से लेनी है। तो बस सब्जियों को काट कर रेडी कर कर फिर साइड में रख देना है। अब हम momos का आउटर लेयर रेडी करेंगे, यानी चावल का आटा रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में एक गिलास जितना पानी ले लिया है और उसे उबालने रख दिया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक चम्मच जितना तेल डालना है। बस अब हम चावल के आटे को डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स करना है। उबलते हुए पानी में एकदम लो टू मीडियम फ्लेम में ही अच्छे से हमें मिक्स करना है। दो पाँच मिनट में तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा पानी के साथ और फिर ये इस तरह से एक डो जैसा बन जाएगा। अब हमें ढक देना है और पाँच मिनट ऐसे ही रखना है गैस ऑफ कर कर। अब जब तक हमारा चावल का आटा सेट हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे चटनी बना रही हूँ टमाटर की, momos के साथ खाने वाली, बहुत ही टेस्टी और यमी। तो एक बर्तन में एक गिलास जितना मैंने पानी उबालने रख दिया है और उसमें मैंने दो बड़े टमाटर को ले लिया है। इस तरह से हमें चाकू लगाना है धारों पे, ताकि जो उसका, अ, बाहर का छिलका है वो टमाटर का आसानी से निकल जाए। पांच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च ली है सूखी हुई और उसको भी इस तरह से पानी में उबालने रख दिया है। एक उबाल आ जाए फिर गैस ऑफ कर देना है और उसे भी ठंडा होने तक साइड में रख देना है। तो अब जो चावल का आटा इस तरह से इसके परात में मैं निकाल रही हूँ और उसे भी मैं सा-, अच्छे से पहले हम हाथों से मसड़ेंगे, क्योंकि ये चावल का आटा है तो इसे एक साथ गूंदना ही पड़ेगा। थोड़ा सा oil ले लेंगे हाथ में और फिर इसे अच्छे से हम गूंदेंगे। पाँच से सात मिनट मुझे लगे इसको अच्छे से गूंदने में और फिर इसको एक डो के रूप में मैंने बना दिया है और काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं इसकी बीच की फीलिंग्स बनाऊंगी, तो इसे साइड पर रख देंगे। अब हमने जो क्रश किए हुए थे सारे वेजिटेबल्स, उसको इस तरह से मसलिन क्लोथ में निकाल देंगे। किचन, कोई भी किचन टॉवल में आप निकाल सकते हो, क्योंकि हमें इसका एक्सेस पानी निकालना है। सब्जियों का सारा पानी निकाल कर जो बीच का मसाला है उसे हमें ड्राई बनाना है, इसलिए मैं सारा मस-, पानी जो है निकाल रही हूँ। ये जो वेजिटेबल का पानी है हमें इसको वेस्ट नहीं करना है। आप कोई भी सब्जियाँ या दाल बनाने में इसका उपयोग कर सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी है, तो इसे बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिए। तो चलिए अब इसकी बीज की फीलिंग्स बनाते हैं। सब्जियां सारी हमारी ड्राई हो चुकी है, पानी निकल चुका है।
अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक, Black pepper, chilli flakes, oregano और एक चम्मच डार्क soyasauce, जिससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। बस तो सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देना है। हमें ये जो फीलिंग्स है वो लास्ट में ही बनानी है, जब हमारा डो पहले रेडी हो जाए और सब तैयारियाँ हो जाए, इसके बाद हम मैंने लास्ट में ये फिलिंग बनाई ताकि ये पानी इसका छूटे नहीं और जल्दी जल्दी हम momos में ये सारी फीलिंग्स भर दें। देखिए चावल का आटा है तो हमें बेलने में और momos भरने में मुश्किल तो आने वाली है, क्योंकि ये फट्टा है, इसमें ग्लूटेन नहीं होता तो इसीलिए ये पकड़ेगा नहीं। तो इस तरह से रैंडमली आप मोटा मोटा या फिर ऐसे ही बेल लो, फिर एक कटोरी धारदार लेकर इसको राउंड शेप में कट कर लो और इसमें हमें अभी बीच में फीलिंग्स बनी है। साइड के कॉर्नर में हमें पानी लगाकर इस तरह से शेप दे देना है, या फिर आप मोदक जैसा भी momos बना सकते हो। आपके पास अगर मोदक का जो स्टैंड है वो रेडीमेड है तो उसमें आप आसानी से इसको फिल कर कर डायरेक्टली भी बना सकते हो, हाथों से बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें और ज़्यादा फैंसी शेप तो नहीं होगा क्योंकि ये चावल का आटा है, हाँ, लेकिन टेस्ट वाइज और हेल्थ वाइज ये बहुत ही यमी और हेल्दी है। तो शेप में क्या रखा है, टेस्ट में ही रखा है। तो हेल्दी तरीके से अगर इस तरह से बनते हैं momos तो क्यों ना बनाए। तो बस इस तरह से मैंने सारे momos रेडी कर दिए और स्टीमर में इस तरह से छन्नी में ऊपर से थोड़ा सा oil लगा दिया और 10 मिनट इसको स्टीम करने रख देना है। अब ये जब तक स्टीम हो रहा है तब तक मैं इस चटनी बना रही हूँ। इसकी जो टमाटर की मज़ेदार की है उसको इस तरह से मिक्सर ग्राइंडर में जो हमारे टमाटर थे और जो मिर्ची आती उसको ले लेना है और उसका पानी जो थोड़ा हमने उबाले रखा था वो मैंने डाल दिया। यहाँ पे मैंने लहसुन की कलियाँ डाल दी है पाँच छः और इसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। बढ़िया कलर आ चुका है, मैंने कोई भी प्रिजर्वेटिव या कोई भी कलर इसमें नहीं डाला है। तो एक कढ़ाई में दो चम्मच ही सिर्फ oil में हमें डालना है chilli flakes, एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और एक चम्मच यहाँ पे डार्क soyasauce डालना है। बस सबको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स हो जाए, इसमें हम हमारी टमाटर की चटनी डाल देंगे और दो मिनट इसे अच्छे से उबाल देंगे। पानी का थोड़ा पार्ट इसमें से निकल जाए। एक चम्मच यहाँ पे मैंने salt डाला है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे शुगर डाला है। एक ही उबाल तक इसको पकाना है, ज़्यादा थिक नहीं करना है। ठंडी होने के बाद ये चटनी ऑटोमेटिक ठंडी हो जाए, थिक हो जाएगी। तो बस इसे आप स्टोर भी कर सकते हो एक हफ्ते के लिए और बहुत ही मज़ेदार सी तीखी वाली टमाटर की चटनी भी रेडी है। कोई भी कलर कुछ भी मैंने इसमें नहीं डाला है, आप देख सकते हो कितना मज़ेदार लाल टमाटर जैसा कलर आ चुका है ना। गैस ऑफ कर देना है और उसे ठंडा होने रख देना है और हमारे गर्मा गर्म momos भी रेडी है। तो इसे सर्व करो टमाटर की मज़ेदार सी चटनी के साथ। कोई भी मेयोनीज़, कोई भी चटनी की ज़रूरत नहीं है, बस इसी के साथ एंजॉय करो। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। Like, share and subscribe for more. Thank you.